हेलो दोस्तों, मैं सुशांत जैन Resonance के प्री मेडिकल डिवीजन की ओर से आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि NEET UG 2023 का जो एग्ज़ाम है वो 7 मई 2023 को होने वाला है। अब आपके पास चार महीने बचे हैं। इन चार महीनों में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका एक सपना है कि उनको NEET UG 2023 क्वालिफाई करना है 650 मार्क्स के ऊपर स्कोर करने के लिए। लेकिन उसके लिए कुछ स्ट्रैटेजीज होती हैं, उसके लिए कुछ कॉम्पैक्ट क्रैश कोर्स होते हैं जिसको आपको ज्वाइन करना होता है। अब बच्चों जो क्या बेनिफिट्स होते हैं कॉम्पैक्ट क्रैश कोर्स ज्वाइन करने के लिए, है ना। सबसे पहला बेनिफिट होता है कि आपका समय बचाता है, यानी कि चार महीने के अंदर ही आपको पूरा का पूरा NEET का सिलेबस रिवाइज करवा देता है। सेकंड बेनिफिट ये होता है कि ये कॉस्ट इफेक्टिव होता है। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि जो पूरे साल भर का जो कोर्स होता है वो करीब करीब आपका एक डेढ़ लाख रुपया लग जाता है, लेकिन एक कॉम्पैक्ट क्रैश कोर्स में ये सुविधा आपको पंद्रह से बीस हज़ार रुपये में मिल जाती है। तीसरा बेनिफिट ये होता है कि बच्चा जो है वो खुद अपने आप को एक्सेस कर सकता है कि उसकी क्या तैयारी चल रही है। सो, बच्चों इस केस में Resonance आपकी कैसे मदद कर सकता है? Resonance लेके आया है एक कॉम्पैक्ट क्रैश कोर्स NEET वाले बच्चों के लिए जिसका नाम है Saraansh, Saraansh क्रैश Course. सो अब हम लोग जानते हैं सारांश क्रैश, क्रैश कोर्स के बारे में। बच्चों सारांश जो है वो 1 फरवरी 2023 से स्टार्ट हो रहा है। एक ये fast track crash course programme है NEET UG 2023 वाले कैंडिडेट्स के लिए। इस क्रैश कोर्स में आपको जो एक्सपर्ट फैकल्टी है वो पूरा का पूरा एंटायर NEET का जो सिलेबस है वो रिवाइज कराएगी। इसके अलावा आपके जो डाउट्स हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, वो कवर करवाएंगे। अब हम इस कोर्स के बारे में डिटेल्स जानते हैं। कोर्स का नाम है सारांश। जो मोड है टीचिंग का वो इंग्लिश में रहेगा। जो कोर्स का ड्यूरेशन है वो 1 फरवरी से स्टार्ट होकर 29 अप्रैल को जाके खत्म होगा। ये कोर्स कोटा स्टडी सेंटर में चलेगा और ये हाइब्रिड मोड में अवेलेबल है, यानी जो स्टूडेंट्स कोटा नहीं आ सकते उनके लिए ये जो कोर्स है वो ऑनलाइन मोड में भी अवेलेबल है। जैसा कि बच्चों में आप अब हम जानते हैं इस कोर्स के फीचर्स के बारे में। जो टोटल ड्यूरेशन है इस कोर्स की वो 88 डेज है, 1 फरवरी 2023 से लेकर 29 अप्रैल 2023 तक। जो टोटल कोर्स मोड है, जैसा मैंने आपको बताया, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड्स में ये कोर्स अवेलेबल है। जो total number of lectures tentatively available है वो 216 है। जो ड्यूरेशन है एक लेक्चर का वो डेढ़ घंटे का एक लेक्चर होगा। जो टोटल क्लासरूम टीचिंग आवर्स होंगे इस कोर्स में वो करीब 324 घंटे होंगे। जो टोटल टेस्ट ड्यूरेशन रहेगा जिसमें 6 रिव्यू टेस्ट होंगे, पार्ट और क्यूमुलेटिव टेस्ट, और 7 फुल सिलेबस टेस्ट हैं, जो टोटल मिला के 43 आवर्स हैं। तो जो टोटल एकेडमिक आवर्स हैं इस कोर्स के लिए वो 367 आवर्स का कोर्स रहेगा।
अब बच्चों, इस कोर्स का फीस स्ट्रक्चर, जो टोटल फीस है Saraansh Course की वो तकरीबन बीस हज़ार रुपये है, जिसमें जो एडमिशन फीस है पाँच हज़ार और ट्यूशन फीस पंद्रह हज़ार रुपये है। बच्चों, ये फीस आपको सिंगल इंस्टॉलमेंट में जमा करनी है और इसमें कोई रिफंड नहीं है। अब हम जानते हैं कि इसमें क्या-क्या स्कॉलरशिप्स अवेलेबल है। जो students last year NEET UG 2022 uh, दे चुके हैं और वो दोबारा अपनी परफॉर्मेंस इंक्रीज करना चाहते हैं, उन कैंडिडेट्स के लिए हैंडसम स्कॉलरशिप्स अवेलेबल है। जो जिन स्टूडेंट्स के 500 के ऊपर स्कोर आया उनको 100% स्कॉलरशिप है इस कोर्स के लिए। अब हम जानते हैं कि इस कोर्स के लिए हम लोग कैसे अप्लाई कर सकते हैं। बच्चों, इसके लिए आपको Resonance की मेन वेबसाइट पे जाना होगा, W W W dot resonance dot A C dot in. Website पे जाके आप देखिएगा यहाँ पर Saraansh Course का एक लिंक लगा होगा। इस लिंक पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके लिए एक ये फॉर्म ओपन होगा। इस फॉर्म में आप डिटेल्स फिलअप कीजिए, फॉर्म अप्लाई कीजिए और ऑनलाइन पे फी ऑनलाइन मोड पे जाके आप फीस पेमेंट कर सकते हैं। अब हम बच्चों जानते हैं हमारा लास्ट ईयर का NEET UG का जो रिजल्ट है। जैसा कि देख बच्चों आप देख रहे हैं कि ऑल इंडिया थर्टीन्थ रैंक और ट्वेंटी सेवेंथ रैंक भी Resonance कोचिंग इंस्टीट्यूट से आई हुई है और टोटल जो हमारा सिलेक्शन है NEET UG का 2022 अब तक 2012 से वो उन्नीस हज़ार छः सौ स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हमारे यहाँ से हो चुका है। सो आइए और क्रैश कोर्स ज्वाइन कीजिए। Thank you.